अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। nosheen multani चैनल पे वेलकम हो गया। मैं जान की टोटी छोटी छोटी एंड पतली मोटी सुखी सबको बहुत सारा प्यार। तो जी जनाब, मोए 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 मोए। अच्छा जी, मैं अभी जो है अपना रिव्यू रिएक्शन स्टार्ट करती हूँ और सितारा जी की कम्युनिटी आई हैं, उन पर भी तबसरा करते हैं और कुछ डिटेल के साथ बात भी करते हैं। लेकिन उससे पहले अल्लाह के करीब अगर ऐन जवानी के दौर में आ, हैं, ऐन जवानी के दौर में आप हैं और पाबंदी से नमाज़ पढ़ते हैं, अपने नफ्स से लड़कर ख़ुद को हराम से बचा रहे हैं, नफ्स को बचा कर मतलब नफ्स से लड़कर मतलब आप को दिल कर रहा है आप होटल होटलिंग करें, आप बहुत महंगे कपड़े पहने, आप जो है बुलंदियों पे जाएं, मतलब ये ये नाजायज़ चीज़ें, नाजायज़ ख्वाहिशात हैं। जब आपके पास अगर पैसा नहीं है, पैसा है तो उसको इस्तेमाल करें, वो इस्तेमाल के लिए इस्तेमाल, पैसा इस्तेमाल ना करना भी गुनाह है अगर है तो, अगर नहीं है तो ये नाजायज़ अपने नफ्स को खुश करने के लिए फिर बंदा चोरी चकारी ये वो बहुत सारी चीज़ों में पड़ जाता है। तो ऐसी चीज़ों से आप अपने नफ्स से लड़ कर ख़ुद को हराम से बचाएं। आप आपकी तन्हाई पाक है, मोबाइल का सिर्फ अच्छा इस्तेमाल करते हैं, जैसे आप अकेले में बैठे हैं अच्छी चीज़ें देखें। अक्सर हमारे मोबाइल में पता नहीं कहाँ से कोई ना कोई अजीब गरीब सी चीज़ें सामने आ जाती हैं, पोस्ट सामने आ जाती हैं, तो हम जो है उनको शौक से देख रहे हैं कुछ लोग, लेकिन नहीं, मैं तो फ़ौरन आंखें बंद कर लेती हूँ भाई, <laughs> मैं फ़ौरन हटा देती हूँ। ये गुनाह है देखना कि भाई मुझे कौन देख रहा है, देखो चस्के लेके, ना हटा दें, फ़ौरन हटा दें। अच्छा जी, <clears throat> म्यूज़िक नहीं सुनते, नेक लोगों की सोहबत में रहना पसंद करते हैं, तो यकीन जाने आप अल्लाह पाक के बहुत करीब हैं, क्योंकि जवानी में गुनाह अपनी तरफ ज़्यादा खींचते हैं। आप जवान होते हैं, खूब रू होते हैं, एक बाग बाग किस्म के आप जवान होते हैं और आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहे होते, और जवानी में ही अकल का ठहर जाना, अकल का रहना आपके दिमाग में, सही गलत की पहचान होना, उससे अच्छी बात कोई भी नहीं है। अच्छा जी, <clears throat> नेक लोगों की सोहबत में रहना, तो यकीन जाने आप अल्लाह तो यकीन जाने आप अल्लाह पाक के बहुत करीब हैं, क्योंकि जवानी में गुनाह अपनी तरफ ज़्यादा खींचते हैं और आप उन गुनाहों से ख़ुद को बचा रहे हैं। ऐसे ही चलते रहें, अल्लाह पाक आपकी दुनिया और आखिरत दोनों संवारेगा इंशाअल्लाह। अच्छा जी, सितारा जी की आई है कम्युनिटी, कम्युनिटी हम पढ़ते हैं और उसके बाद जो है आ, लोग मेरा ओपिनियन भी जानना चाहेंगे यकीनन, और मैं इस कम्युनिटी से नाखुश नहीं बल्कि खुश हूँ। ठीक है जी, मैं खुश हूँ और मैं आप लोगों को कब से कह रही हूँ कि यार खुदारा पर्सनल ना जाए, तू शादी पे पैसे लगा रही है, तू माँ को क्यों बिठा रही है, तू भाई को क्यों बुला रही है। और ये तो जी जनाब sitara yaseen का आया है जनाब, कम्युनिटी आई है और जो कि सही है, ठीक है, ज़बरदस्त है, आनी भी चाहिए थी। कब तक किसी की बातों में आप आएंगे? ये ये कह रहा है, वो वो कह रहा है, ये ये कह रहा है, वो वो कह रहा है, फलाने ऐसे कहा, फलाने वैसे कहा, फलाने ये किया। गले की हड्डी बन जाएंगे एक दिन। बन गए, बन गए, और बनवाने वालों ने बनवाई और बनने वाले बन गए। यस, ये बात मैंने की थी आज से दस बारह महीने पहले। मैंने रिश्तेदारों के रिएक्शन के बारे में भी बोला था कि धांसू किस्म से रिएक्शन आएंगे, नहीं रुकेंगे ये लोग। और उसके बाद मैंने गले की हड्डी वाली बात की थी कि हमारे ही कुछ सपोर्टर गले की हड्डी बनेंगे। यस, सपोर्टर ही, हमारे ही नहीं, सपोर्टर ही, बल्कि उसमें नए भी जुड़ते गए, पुराने भी जुड़ते गए, सारे, हर बंदा अपने। उन्होंने कहा भाई यहाँ पे कोई देग बांटी जा रही है, आओ खाओ। <laughs> यहाँ पे देग बांटी जा रही है, आओ खाओ। और जो है हर बंदा अपने अपने तरीके से चीज़ों को लेके चलना शुरू हो गया। न्यू न्यू ऐसे पैनल भी बने, पुराने तो थे थे न्यू न्यू भी बने जिसमें डिक्टेट किया गया सितारा को, और मैं रोकती रही। उसमें मुझे बहुत ज़्यादा ट्रोलिंग का निशाना बनाया गया। अब नहीं यार, अब तो अब तो बहुत अच्छा हुआ कम्युनिटी लग गई है यार, बहुत ज़्यादा हो गया था, हद हो गई, इंतहा हो गई, हर बंदा बैठ जाता है, मैं मैं उसका ज़्यादा सक्का हूँ, वो कहता मैं उसका ज़्यादा सक्का हूँ, सक्का हूँ तो सक्का हूँ। जो सक्के होते हैं ना वो ऐसे हरकतें नहीं करते। बहुत अच्छा हुआ है। मोए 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 मोए, मैं मेरी टेंशन ना लो, मैं तो पहले ही पॉइंट लिख के आती हूँ, लिख के बैठती हूँ और फिर बोलती हूँ। पॉइंट लिख के बात करने का मकसद क्या होता है कि आप खबरें दे रहे हैं, आप खबर पढ़ रहे हैं, ठीक है, जिस पे मे, मेरा बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया गया था, बहुत ज़्यादा लोग मेरे पे बोले थे, उनको समझ ही नहीं आ रही थी उस टाइम, मुझे था ज़्यादा। गले की हड्डी कुछ लोग बनेंगे, बने। कल सितारा ने वीडियो बनाई, दोनों बहनें हमारी नहीं रुकी, वो एक रिएक्शनिस्ट के लाइव में चली गई और वहां पे कुछ लोग कह रहे थे कि ये झाड़ू पोछे वालों के हम सपोर्ट करेंगे, सितारा का बोला जा रहा था हम इस झाड़ू पोछे वाली की बात करेंगे। दूसरी साइड पे जो है लाइवें लगी, वो मेरे सुनने में आई हैं, मैंने खुद नहीं सुनी, मैं आ, अपने कानों की गवाही नहीं दूंगी, लेकिन मेरे तक जहाँ तक बातें पहुंची हैं कि सितारा के किरदार पे बातें की गई हैं। वाह भाई, इतना पर्सनल क्यों?
क्यों? सही कहा है सितारा ने, बोलना है तो खुल के फिर सामने बोलो। इससे अच्छा तो हेटर है कि जो सामने आके बोलते हैं, पीठ पीछे वार नहीं करते, तो करनी भी नहीं चाहिए। आप इतना अच्छा साथ रहा है यार सबका, बहुत अच्छा साथ रहा है, एक बैलेंस वे में रही हूँ मैं, अपनी मैं बात करूँगी, मैं बैलेंस वे में रही, रही हूँ। कुछ चीज़ों का मुझे दुख था लेकिन वो भी मैं इजहार नहीं किया मैंने। मैं सितारा की गेस्ट थी, मुझे जलील किया गया, मैं उस पर भी मैंने शिकवा नहीं किया उनसे, मैंने कोई बात नहीं की, मैं खामोश रही हूँ, क्योंकि यार उसमें उसका क्या कसूर है, तीसरे लोग बोल रहे हैं ना, और सितारा तो नहीं बुलवा रही। गेम को समझें, अगला बंदा गेम क्या खेल रहा है, वो आपको गुस्सा दिलाना चाह रहा है, गुस्सा दिलाना चाह रहा है, फिर आपके मुंह से कुछ चीज़ें निकलेंगी, फिर वो चीज़ें जो है वो क्लिप बना के फिर भेजे जाते हैं। ठीक है जी, बहुत कुछ चल रहा होता है, सियासत खेल रहे होते हैं लोग बड़े तरीके से, जो है आपको गुमराह कर रहे होते हैं, बहुत सारी चीज़ें चल रही होती हैं। तो इसलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि यार प्लीज़ दोनों साइड की सुना करें, एक साइड की ना सुने। खैर सितारा की आ, कल आ, वीडियो आई, दोनों बहनों से उन्होंने रिक्वेस्ट की थी, देखें उनके कहने पे तो लड़ाई नहीं हुई थी ना, लेकिन आ, कुछ बयान ऐसे थे जिसकी वजह से मुझे भी दुख था। वो बयान ये थे कि चार पाँच दिन पहले से कंपेन चलाई जा रही थी सितारा की कम्युनिटी और वीडियो आएगी, उस पर फिर वो दिल में बात आ रही थी कि यार ये क्या बात हुई, सितारा इनके कहने पे वो डालेगी, हम तो आज तक हमने तो नहीं कहा कि ये कम्युनिटी लगा दो या वीडियो बना दो। पाँच छः दिन से ये कंपेन चल रही थी कि सितारा कम्युनिटी लगाएगी, वीडियो बनाएगी। खैर वीडियो में तो सीधा सीधा उन्होंने डिसऑन कर दिया, लेकिन उनकी बहन ने ऑन कर दिया, टीम जो बनी हुई है। और वो टीम मुझे ये समझ नहीं आ रहा सितारा के अगर केसेस हैं तो लोगों से पैसे लेके केस क्यों कर रहे हैं, ये भी समझ से बाहर है, क्योंकि सितारा को गरीब बंदी तो है नहीं कि वो लोगों से पैसे मांग के फिर वो चलेंगी। अच्छा, उसके बाद जो है सितारा के अगेंस्ट लाइवें लगना, जो कि उनको बहुत ज़्यादा इस बात का दुख लगा है। अच्छा, उनकी कम्युनिटी क्या है सितारा जी की, पढ़ते हैं। मेरा इतना दिल दुखाया है कि क्या कि आज मैं मजबूर हूँ कि बोलने पर कि इतना हेटर ने नहीं दुखाया होगा दिल मेरा जितना सपोर्टर बन के पीठ पीछे मेरी बुराइयां की गई हैं। अब ये नहीं पता ये किन की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, किसकी बात जाके पहुंची उन तक। अच्छा जी, बुराइयां की गई हैं, आप सब वीडियो बना के मुझे गंदा कर देते तो इतना शायद तकलीफ ना होती, आदत हो जाती शायद मुझे। सच में पता नहीं, पता चल रहा है कोई किसी का नहीं होता, सच में किसी कोई किसी का नहीं होता, ये सब दिखावा है। आप सब का बहुत शुक्रिया, आप सबने बहुत सपोर्ट किया, आगे आप सब ना करना मुझे कोई सपोर्ट प्लीज़। जहाँ इतना अजाब ज़िंदगी से गुज़र लिए, अगर आगे भी गुजार लूँगी, मुझे ये तकलीफ़ ना दें मज़ीद। मेरे साथ अच्छा बन के मुझे गंदा कर रहे हैं। ये मुझे नहीं पता ये किसके बारे में कह रही, कौन गंदा कर रहा है इनको, जो लाइवें चल रही हैं या जो बहन इनके रोकने के बावजूद फिर लाइव में गई हैं उनको कह रही हैं, ये मुझे समझ नहीं आ रही किन के बारे में या दोनों के बारे में बोल रही हैं। अच्छा जी, उसके बाद जो है आ, कैमरा के आ, सामने आ, मेरी लाइफ पहले बहुत ज़्यादा जो है बहुत टेंशन में गुजरी है और ना दे जिनको अपना बोलो उनकी इज्जत ज़्यादा ज़्यादा तकलीफ़ होती है, मतलब जिनको आप अपना बोलते हैं उनसे उनकी ज़्यादा तकलीफ़ होती है। क्या मेरा कोई सपोर्टर नहीं है, अल्लाह है बस। बिल्कुल जी, अल्लाह ही है, कोई किसी का नहीं है। यहाँ पे इंसान एक एक लुकमा भी किसी को खिला देता ना, एहसान जतलाते हैं। अच्छा जी, उसके बाद जो है आ, अल्लाह है बस, मैं काम करूँगी अपने सब्सक्राइबर के लिए डेली, आ, जो आ, सच में दिल से जुड़े हुए हैं आ, देखेंगे, मेरी मेहनत होगी, अल्लाह उसका फल देगा, जितना मेरा नसीब होगा वही मिलेगा। बहुत दिल टूटा है सुन के, जो मेरे जो कैमरा पे इतना अच्छा बोलते हैं मेरे लिए वही बैक कैमरा इतना बुरा बोलते हैं। तोड़ दिए दिया है मेरा दिल, बस किसी पे यकीन नहीं यहाँ, सच में कोई नहीं होता किसी का, सच में कोई नहीं है। मैं पहले भी अकेली थी, मैं आज भी अकेली हूँ। पहले जो है भी अल्लाह थे मेरे साथ और आज भी अल्लाह है साथ मेरे। आज मैं सबको डिसऑन करती हूँ और ये बहुत अच्छा किया, डिसऑन वाला लफ्ज़ जो इस्तेमाल किया है। अब हर दूसरे दिन ऐरा गैरा नत्थू खैरा सपोर्ट के नाम पे आके ब्लैकमेल नहीं करेगा और ना ही कोई पुराना सपोर्टर जो है ब्लैकमेल करेगा या कोई बोलेगा। अपने अपने तरीके से काम करें, नॉर्मल अपने तरीके को तरीके से चीज़ों को लेके चलें। बहुत ज़्यादा हाश नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के नहीं बोलना चाहिए, लिमिट में बोलना चाहिए। मैं हमेशा कहती आई हूँ, जब इनके भाई जो है के लिए इतना गंदा बोला गया था तो इन्होंने जो है आके वीडियो शीडियो भी बनाई थी। मैं चाहती थी कि अपने भाई के लिए आवाज़ उठाएं, मुझे बड़ा अच्छा लगा था सितारा ने अपने भाई के लिए स्टैंड लिया था। देखें, हज़ार बार बहन भाई लड़ लेते हैं, हज़ार बार मसले मसाइल होते हैं, लेकिन उसका यह मतलब नहीं होता कि आप गमी खुशी पे भी उनको छोड़ दें। तो जो है आ, जब कहा गया अम्मा ना आए, जब कहा गया कि हस्बैंड ना आए इसके साथ, जब कहा गया जो है फलाना शादी पे ये हो गया, वो हो गया, इस तरह हो गया, मैंने इन चीज़ों के लिए डिबेट की। मैंने कहा कि यार आप लोग इतना ज़्यादा हाइप पे मत जाए, हमें पर्सनल नहीं जाना चाहिए। सपोर्ट का मतलब ये नहीं होता कि आप बिल्कुल घुस जाएं। खैर मैं न्यूट्रल तरीके से हमेशा काम करती आई हूँ, नॉर्मल रिव्यू रिएक्शन दिए हैं, बहुत आगे बढ़ चढ़ के बात नहीं की, ना डिक्टेट किया है, ना आगे बढ़ने की ज़रूरत है। चुपचाप अपने काम से काम रखना चाहिए, आगे बढ़ के ज़्यादा जो है बातें नहीं करनी चाहिए। बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दिल दुखा है, बहुत ज़्यादा जो है आ, सितारा तकलीफ़ में है इस टाइम। दो लोगों की लड़ाई थी, ग्रुप बने, फिर उनमें क्या बातें हुई, इनकी क्या बातें नहीं हुई, हमें ज़्यादा अंदाज़ा नहीं है। लेकिन अब आ, जो सितारा की बातों से लग रहा है उन तक कुछ पहुंचा है, पता नहीं वीडियो है, लाइव है, चैट है, जो भी है, उनको बहुत तकलीफ़ हुई है। आपको सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। मैं काफ़ी टाइम से बोलती आ रही हूँ कि भाई अब नहीं है। पिछले दिनों एक बंदा मुझे बार बार मुसलसल गालम गलोच कर रहा था और उकसा रहा था कि फ़लानी को गालियाँ दे, उस पर बोल, उस पर बोल। मैंने कहा भाई हेलो, किधर हो तुम, क्या कह रही, मतलब क्या कहना चाह रहे हो, क्यों मुझे इस तरह से उकसा रहे हो, क्यों इस तरह से कह रहे हो कि तुम जो है उस पर बोलो, उसको गाली दो, तुम मर्द हो, तुम कर कर रहे हो करो, मुझे क्यों इस चीज़ों में शामिल करते हो भाई। तो अब वैसे भी वो वाली सपोर्ट या वो वाली हेट की नहीं है भाई, हर बंदा अपने काम से काम लगा हुआ है, वैसे ही ज़्यादातर अपनी लड़ाइयों में लोग पड़े हुए हैं। लेकिन खैर मेरा भाई रिव्यू रिएक्शन है, मैं अपने पॉइंट लिख के आती हूँ और मैं कम अज़ कम साल दो साल से डेढ़ साल से कम अज़ कम मैं जो है अपने पॉइंट लिखती हूँ, फिर उसके ऊपर बात करती हूँ। इसका मकसद ही यही होता है कि मुंह उठा के मैं आ, नहीं आ जाती कुछ भी बोलने के लिए, प्रॉपर तरीके से प्रॉपर वे से अपना रिव्यू रिएक्शन देती हूँ। और सितारा को नहीं है सपोर्ट की ज़रूरत, ये मैंने कई बार बोला है। नॉर्मल काम करें, नॉर्मल काम करें। अरे उसने ऐसे बोल दिया, तूने नहीं जवाब दिया, ये नहीं चाहिए चीज़ें, ये सीधी सीधी फिर वो अब लोग मजाक उड़ाते हैं ना बीच में, जो तीसरी पार्टी आ जाती है और फिर वो खुद ही बना रही होती हैं उनके सारे अफेयर चीज़ें बातें, बुरा भला कह रहे होते हैं। तो खैर <clears throat> वो भी फिर उनके जैसे लोग भी बोल रहे होते हैं। खैर सितारा को जो है सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, वो स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग रहें, अपने व्लॉग बनाएं जैसे वो बनाती हैं, पसंद करने वाले करेंगे, जिन्होंने नहीं देखना नहीं देखेंगे। डिक्टेशन बंद कर दें, बहुत ज़्यादा पर्सनल जाके नहीं बोलना चाहिए। अभी उठो, अभी बैठो, अभी खाओ, अभी पियो, अरे ये क्या तमाशा है भाई, ये क्या चीज़ है कि इस टाइम उठना चाहिए, इस टाइम बैठना चाहिए, इस टाइम खड़े होना चाहिए, ये चीज़ें नहीं होना चाहिए। आप व्लॉग देखें, उसमें आपको बुरी चीज़ लगती है उस पर बोलें, उसमें बोले यार इसके कपड़े नहीं अच्छे लग रहे, आप थोड़ा सा ड्रेसिंग ये वाली कर लेती ना, मिसाल दे रही हूँ, ठीक है जी। तो एक होता है ना, आप अपना उस तरीके से रिव्यू दे सकते हैं, ना कि ना कि आप कहें कि अभी तू जो है मोटी हो गई है, पतली हो गई है, फलानी हो गई है, अभी तक जो है आ, मतलब बहुत गंदे तरीके से फिर चीज़ें बोली जाती हैं, फिर हेटर सपोर्टर का पता ही नहीं होता। इससे बेहतर है डिसऑन किया गया है तो अच्छी बात है, अब हर बंदे की असलियत नज़र आएगी, कौन कितने पानी में है, कौन क्या बोलता है, किसके अंदर कितना दुख और गम है। बाकी जो है आप स्ट्रांग हैं, स्ट्रांग रहें, स्ट्रांग थी आप, आप खुद स्ट्रांग थी तो आप आगे बढ़ी हैं, कोई किसी को आगे नहीं बढ़ा सकता, आ, कोई किसी को जो है ना गिरा सकता है ना उठा सकता है। अल्लाह ताला ने आपका रिज़्क जो लिखा है वो आपके नसीब में है, वो आपको मिलेगा। कोई भी किसी का रिज़्क नहीं छीन सकता, ना नसीब छीन सकता है। हैप्पी रहें, हेल्दी रहें। मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, न्यू लोग जो है सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।